Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे class seventh chapter number eleven perimeter and area, और इसमें ब्रेन टीजर का क्वेश्चन नंबर सेवन और एट रहता है। इस वीडियो में हम सेवन और एट दोनों क्वेश्चंस को करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए क्या दिया हुआ है। From a square metal sheet of side twenty eight centimetre. आपके पास देखो मेटल की एक शीट है और इसकी शेप कैसी है, स्क्वायर। तो एक स्क्वायर है और इसकी साइड हमें दी गई है ट्वेंटी एट, ये भी ट्वेंटी एट सेंटीमीटर है और ये भी क्या है, twenty eight centimetre. A circular sheet is cut off, इसके बीच में से एक सर्कुलर शीट, ऐसे सर्कल बनाया और उस सर्कल को क्या किया, कट कर दिया। Find the radius of the largest possible circular sheet that can be cut. अब इसमें से ना देखो वो कह रहा है कि बड़े से बड़ा सर्कल, जब बड़े से बड़ा सर्कल आएगा तो वो इसकी साइड्स को टच करेगा, बिल्कुल बाउंड्री तक आएगा यहाँ तक, ठीक है। अब आपको ये बताना है कि ये जो सर्कल है उसकी रेडियस क्या आएगी, ठीक है। तो पहले हम इसकी रेडियस ही फाइंड करेंगे, बिल्कुल ईजिली फाइंड हो जाएगा। अब आप देखो मैंने क्या किया, ये ए बी क्या है, साइड है, मैंने डायमीटर मिला दिया यहाँ, ठीक है। ये जो सर्कुलर शीट है इसका डायमीटर मिला दिया, ठीक है। तो देखो जितना ए बी है उतना ही है आपका ये क्या बन जाएगा, ई एफ, ठीक है, डायमीटर ई एफ है। तो अब आप देखो जितनी स्क्वायर की बाउंड्री है, यहाँ देखो स्क्वायर की साइड है उतना ही उसका डायमीटर है। मतलब डायमीटर अगर ये ट्वेंटी एट है तो ये भी आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक का कितना आएगा, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। तो डायमीटर ट्वेंटी एट आ गया है। तो आप यहाँ से लिखो डायमीटर, डायमीटर कितना आता है, twenty eight centimetre. Therefore radius कितनी आ जाएगी, तो रेडियस आपकी डायमीटर की हाफ होती है, तो ट्वेंटी एट को टू से डिवाइड करो तो ये कितना आ जाएगा, फोर्टीन सेंटीमीटर। पहले एक तो हमसे पूछा गया था कि आप इसकी रेडियस फाइंड करें, तो रेडियस कितनी आ गई है, fourteen centimetre. Also find the area of the remaining sheet. अब देखो आपने बीच में से सर्कल कट कर दिया तो ये आपका यहाँ से ये रिमेनिंग पार्ट है, ठीक है, यहाँ से जहाँ पर मैंने शेड की है। अब आपको इसका एरिया बताना है, तो कैसे निकालोगे, पूरे स्क्वायर का एरिया निकाल लो, पूरी शीट का एरिया निकाल लो, उसमें से सर्कल के एरिया को क्या कर दो, माइनस, बीच में से हटा दोगे तो ये शेडेड एरिया बच जाएगा, ठीक है। तो हम पहले निकालते हैं area of square. Area of square, square का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, साइड मल्टीप्लाई साइड, ठीक है। अब साइड कितनी है स्क्वायर की, ट्वेंटी एट, तो हम ट्वेंटी एट को ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। ट्वेंटी एट को ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है seven eighty four centimetre square, ठीक है। ये तो स्क्वायर का एरिया निकला। अब हम निकालते हैं area of circle. Area of circle का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. पाई की जगह twenty two by seven, R यहाँ किसको इंडिकेट करता है, रेडियस ऑफ सर्कल, और वो हमने यहाँ पर, मैं यहाँ लिख देती हूँ आर, और रेडियस हमारी थी फोर्टीन, तो fourteen into fourteen, seven one ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा <clears throat> Six hundred sixteen centimetre square. Circle का एरिया कितना है? Six hundred sixteen centimetre square. अब मुझे तो रिमेनिंग पार्ट का निकालना, तो हम लिखेंगे area of remaining part, area of remaining part. तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर के एरिया में से पूरी शीट में से सर्कल का एरिया माइनस करना पड़ेगा। Area of square minus area of circle. तो स्क्वायर का एरिया भी अभी निकाला है वो आता है सेवन एटी फोर, और सर्कल का एरिया भी अभी निकाला वो आता है सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन। इनको माइनस करो तो हमारे पास आ जाएगा one sixty eight centimetre square. ठीक है, सेवन एटी फोर में से सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन माइनस करते हैं तो ये आएगा हमारे पास one sixty eight centimetre square. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया है। ठीक है, रेडियस आपकी आई है, एक तो ये आंसर बनेगा फोर्टीन सेंटीमीटर और एक one sixty eight centimetre square. ये सेवन्थ क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट हम करते हैं question number eight. Triangle A B C is right angle at A. तो मैंने यहाँ पर एक ट्रायंगल बनाई A B C, A B C. अब इन्होंने बोला है राइट एंगल एट ए, तो ए पॉइंट पर हमने नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाया है। ठीक है, A D is drawn perpendicular to B C. अब देखो ए डी, ए पॉइंट से ऑन बी सी, ये जो आपकी बी सी साइड है इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, मतलब ए को या ऐसे मिलाया है, ए पॉइंट आपका डी पॉइंट पर जाकर मिलेगा और वो परपेंडिकुलर है, मतलब डी पर भी नाइन्टी डिग्री का एंगल बन जाएगा। ठीक है, if A B is equal to five, A से बी फाइव सेंटीमीटर दिया हुआ है and A C twelve, A C twelve centimetre है। Find the area of triangle A B C. पहले तो आपके पूरी ट्रायंगल ए बी सी है उसका एरिया निकालना है। Also find the length of A D, फिर आपको ये ए से डी परपेंडिकुलर बताना है कि कितना है। तो सबसे पहले हम एरिया फाइंड करेंगे, area of triangle A B C. अब ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला होता है one by two base into height. ठीक है, वन बाय टू, अब मैं बेस ले रही हूँ ए बी को और हाइट ले रही हूँ ए सी को। ठीक है, one by two, A B की वैल्यू है फाइव और ए सी की वैल्यू है ट्वेल्व। टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, तो हमारे पास आता है थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। एक तो हमें यही बताना था कि ये जो ट्रायंगल है इसका एरिया कितना आएगा, तो ट्रायंगल का एरिया आया थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आप यहाँ से देखो, अब आपको बताना है find the length of A D. मैं आप यहाँ से एक चीज़ लिखती हूँ, area of triangle A B C, अभी अभी हमने निकाला वो कितना आता है थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। मैंने इधर राइट में तो थर्टी, इक्वल की जगह इक्वल, थर्टी की जगह थर्टी। एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है one by two base into height, ये होता है। ठीक है, वन बाई टू। अब मैं क्या करती हूँ, मैं आपको इस पेज को रो, रोटेट करके दिखाती हूँ। मैंने इस ट्रायंगल को ऐसे रख लिया। अब की बार आपका बेस क्या बन जाएगा, सी बी, ठीक है, बेस क्या बन जाएगा सी बी, और हाइट क्या बन जाएगी ए सी, ठीक है। जो भी आपका ये जो किसी पॉइंट से अगर आप एक अल्टीट्यूड ड्रॉ करते हो उसको आप यहाँ पर हाइट लोगे और जिस साइड के ऊपर ड्रॉ किया जाएगा उसको आप बेस लोगे, तो बेस क्या आ जाएगी सी बी या फिर बी सी। बेस अब की बार लेंगे बी सी, इस साइड को बेस लेंगे और हाइट बनेगी A D is equal to thirty, one by two. अब मुझे यहाँ से ये जो बी सी साइड है इसकी लेंथ निकालनी है, ठीक है, तो मुझे बी सी भी चाहिए और ए डी भी, ना तो ए डी दी हुई है और ना ही बी सी। तो यहाँ पर मैं पहले आपको ये इसकी जो साइड है बी सी वो फाइंड करेंगे, ठीक है, आप भी यहीं पर साइड में करना। आपकी ये पूरी triangle A B C right angle triangle थी, ठीक है। In triangle A B C using Pythagoras theorem, using Pythagoras theorem, Pythagoras theorem के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या होता है, hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square. H for hypotenuse, P B for base and P for perpendicular. अब इसमें देखो हाइपोटेनियस क्या है, 90 के opposite side B C, B C square, base हम लेंगे ए बी को और पी फॉर परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर हम लेंगे ए सी को, ठीक है। अब आप देखो बी सी की लेंथ तो हमें नहीं दे रखी, लेकिन हमें पता है ए से बी फाइव है और ए से सी ट्वेल्व है। इसको सोल्व कर लेंगे तो यहाँ से देखो बी सी स्क्वायर कितना आ जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेल्व को ट्वेल्व से करेंगे one forty four. B C square is equal to, इनको ऐड करो one sixty nine, B C square, one sixty nine क्या होता है, वन सिक्सटी नाइन होता है आपका thirteen multiply thirteen, thirteen multiply thirteen, बहुत क्वेश्चन किए हैं वहाँ से आपको याद भी हो गया होगा। तो थर्टीन इंटू थर्टीन को क्या लिख सकते हैं, thirteen raise to power two. जब दोनों तरफ पावर सेम है तो बेस भी सेम होगा, तो बी सी की वैल्यू कितनी आ जाती है, थर्टीन, ठीक है। तो ये जो बी से सी है ये आपका आ जाता है थर्टीन सेंटीमीटर, क्लियर है, थर्टीन सेंटीमीटर आ गया। तो अब हम यहाँ पर यूज़ कर लेंगे, बी सी की वैल्यू कितनी निकली है, thirteen into A D is equal to thirty. A D को यहीं रखते हैं थर्टी, टू नीचे है तो यहाँ जाके ऊपर आएगा और थर्टीन ऊपर से कहाँ आएगा, नीचे, ठीक है। तो हमारे पास ए डी की वैल्यू आई है, A D is equal to thirty two ज़ा sixty divided by thirteen, sixty divided by thirteen आया है, तो यहाँ से देखो हम इसका क्या करेंगे, डेसिमल में आंसर निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पर डिवाइड करके दिखाती हूँ सिक्सटी को थर्टीन से, थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू, रिमाइंडर आता है एट। अब डेसिमल यहाँ, डेसिमल यहाँ ज़ीरो लो, थर्टीन सिक्स ज़ा सेवेंटी एट, टू रिमाइंडर एक जीरो और लेते हैं, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, यहाँ से बचेगा सेवन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बस इसको अभी डिवाइड आगे भी हो सकता है, लेकिन मैं इतना ही छोड़ दूंगी अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे A D is equal to four point six one centimetre, क्योंकि सब कुछ सेंटीमीटर में है, यहाँ पर लिख देंगे अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ब्रेन टीज़र का क्वेश्चन नंबर एट भी कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.